हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं अभियान को कोता ही कतई बरदाश नहीं की जाएगी जिला कलेक्टर ने सों वार को जिला कलेक्टरेक सभाकक्ष में आयोजित प्रसाशन गावों के संग अभियान की प्रगति की समिक्षा बैठक में निर्देश दियें उन्होंने जिले में अब तक संपन्न शिविरों की प् करने की ज़रूरत है उन्होंने शिविर के दोरान विद्याले संबरन कारे एवं बेटी बचाओ-बेटी-पढ़ाओ के कारे को भी प्रत्मिक्ता से लेते हुए विद्याले में जो कमी है उसकी पूर्ति कराने जिर्देश दिये इसमें विशेश रूप से विद्यूद एवं पेजल कनिक्षन से दस दिवस पूर्व शिविर प्रभारी को अपलब्द कराये उन्होंने बेटी पचाव बेटी पधाव का शिविर के दोरान अधिक से अधिक प्रचार प्रसार कर बालिकाव को प्रोसाहिद करने एवं महिला शक्तिकरन की योजनाव पर प्रभावी कारे करने को कहा विशेशकर इंदिरा महिला शक्ति निधी योजना में आवेदन लेकर लाप पहुचाने की निर्देश दिये जिला कलेक्टर ने सामाजिक सुरक्षा योजना की चर्चा करते हुए कहा कि किसी भी ग्राम पंचायत में पेंशन के पात्र एवं पालन हर योजना के पात्र कोई भी वंचीत नहीं रहे इसके लिए ग्राम विकास अधिकारियों एवं पटवारियों को पाबंद किया जाकर शत प्रतिशत पातर लोगों को योजना से लांभावित करने की निर्देश दिये इस दवरान अतरिक्त जिला कलेक्टर ओम प्रकाश बिश्चोही ने अभियान को और अधिक प्रभावी बना कर ग्रामीन जनों को इसके माध्यम से लांभावित करने पर विशेश जोर दिया बैठक में मुखे कारेकारी अधिकारी मोहंदान रतनू समेथ सबी विभागों के जिलास थरी अधिकारी मौजूद रहें जागरू टीवे के बार मेर से ठाकरा मिखवाल की रिपॉर्ट